नमस्कार, मैं siddhant pruthi आप सभी संगीतकारों और कलाकारों का स्वागत करता हूं। तो आज हम थोड़ा इस बारे में चर्चा करने वाले हैं कि raag सीखने का सही समय क्या है। वैसे तो ऑलरेडी मैंने एक वीडियो बनाई है जिसके अंदर मैंने बहुत डिटेल में इसको बताने की कोशिश करी है, बट आज मैं इसका दूसरा पहलू आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। अब यहाँ पर देखिए कि ऐसा नहीं है कि बहुत ही ज़्यादा एक्सपीरियंस के बाद आपको raag गाना शुरू करना चाहिए, ऐसा मैं नहीं मानता, क्योंकि और ऐसा बहुत बड़े बड़े उस्ताद लोग भी नहीं मानते, उन्हीं की वजह से मैं भी नहीं मानता। क्योंकि अगर ऐसा होता तो आपने एक चीज़ गौर करी होगी कि जितने भी बड़े बड़े उस्ताद हैं जो बहुत ज़्यादा फेमस हुए हैं, वर्ल्ड वाइड जो फेमस हुए हैं, उनके बारे में हम एक चीज़ तो कॉमनली सुनते हैं कि उन्होंने किसी ने 6 साल की उम्र में अपनी फ़र्स्ट परफॉर्मेंस करी, किसी ने 7 साल की उम्र में अपनी फ़र्स्ट परफॉर्मेंस करी, तो किसी ने 9 साल की अपनी उम्र में raag, और ये सब मैं classical शोज़ की बात कर रहा हूँ, classical जो पुरानी बैठकें होती थी, जो पुराने जैसे कॉन्सर्ट्स होते हैं, वो सारी की सारी चीज़ें होती थी, तो उन्होंने उस उम्र में भी raag को प्रेजेंट किया। यानी कि एक इतने छोटे बच्चे को भी raag सिखाया जा सकता है। बट यहाँ पर एक्चुअली क्या है कि अब वो सारी की सारी चीज़ें एक उस्ताद पर भी निर्भर नहीं करती या किसी भी गुरुजी पर, किसी भी गुरु पर निर्भर नहीं करती। ये कुदरत की देन भी तो है ना। उस बच्चे के पास जब कोई भी इंसान पैदा होता है तो वो अपने कर्म लेकर पैदा होता है। एक रहमत, एक भगवान की कृपा जो है वो उनके ऊपर होती ही है बहुत ज़्यादा। उसकी बदौलत जब उनके उस्ताद, उनके गुरु कोई भी उनको सिखाने की कोशिश करते हैं तो वो बहुत जल्दी उसको अडॉप्ट कर लेते हैं। और कुछ चीज़ें कुदरती होती ही हैं। आपने भी नोटिस किया होगा, बहुत सारे गवैये ऐसे हैं जो बिना सीखे भी बहुत अच्छा गाते हैं, या बहुत सारे गवैये ऐसे हैं जिनका गला चलता बहुत है, तो इसकी वजह से अगर उनको कुछ भी कोई वेरिएशन सिखाएंगे या कुछ भी होगा तो वो ईजिली अडॉप्ट कर पाते हैं। कुछ लोग, अब यहाँ पर जो अगली कैटेगरी है, कुछ लोग बाय डिफ़ॉल्ट बहुत ही ज़्यादा सुरीले होते हैं, वो ज़्यादा रियाज नहीं भी करेंगे तो भी उनका, अगर वो कभी कभी भी गाएंगे तो भी उनको बाय डिफ़ॉल्ट सुर ऊपर वाले की देन ऐसी है, बख्शिश ऐसी है कि वो जब भी गाते हैं वो सुर में ही लगता है। और ये बहुत ही अलग अलग, मतलब भगवान अपने होने का एहसास दिलाते हैं और बताते हैं कि अलग अलग कृपा हर कलाकार के अंदर उन्होंने की हुई है, दी हुई है। तो यहाँ पर उसी तरीके से देखिए कि हर बच्चा या हर स्टूडेंट बहुत जल्दी raag गा पाए या ना गा पाए, ये एक तो भगवान की देन पर डिपेंड करता है, दूसरा उनकी अंडरस्टैंडिंग टुवर्ड्स raag, यानी कि उनकी समझ, उनकी कोशिश कितनी है, वो अपने तरफ से कितने प्रयत्न कर रहे हैं, वो कितनी कोशिश कर रहे हैं कि raag का कॉन्सेप्ट समझें और raag की रिक्वायरमेंट। देखिए, अगर आप, मैं अभी दोबारा थोड़ी सी चर्चा कर रहा हूँ, अगर आप समझने की कोशिश करें तो बहुत ज़्यादा बड़ा और बहुत ज़्यादा मुश्किल तो नहीं है ना इसको स्टार्ट करना। वैसे तो बहुत मुश्किल है <laughs> बट अगर इसको स्टार्ट करना हो, आप अगर शुद्ध स्वर भी लगाना जानते हैं, अभी कोमल तीव्र की बात नहीं कर रहा मैं, अगर आप बिलावल गाना जानते हैं जो कि हम लोग स्टार्टिंग में प्रैक्टिस करते ही करते हैं, वहाँ पर अगर हम स्वरों की समझ को, स्वरों की जो जगह है उसको अच्छे से समझ लें कि कौन सा सुर कहाँ लग रहा है, या अगर हमको थोड़ा सा फाइन ट्यून के बारे में अच्छे से समझ में आ जाए कि यानी कि जैसे कि अगर हम उतरा हुआ सुर लगा रहे हैं तो हमको पता लगे, चढ़ा हुआ अगर हम सुर लगा रहे हैं तो हमको पता लगे, तो इसी बहाने अगर उतरा हुआ सुर चढ़ा हुआ सुर पता लगेगा तो सुर क्या है वहाँ तक भी हम थोड़ा नज़दीक पहुँच जाते हैं अपने रियाज और अपने गुरुओं की कृपा से और भगवान का आशीर्वाद से, जाहिर है। तो यहाँ पर हम इतनी रिक्वायरमेंट है कि सुरीला गाना है। और जब आप अपने ये जो नोट्स हैं हमारे सारे गामा पा धा निसा, जब आप इसको सुर में गाना शुरू कर देते हैं तो यहाँ पर आप उसके अंदर मींड भी लेंगे। अगर आप हल्का फुल्का, बहुत एडवांस लेवल पे ये सब करने की ज़रूरत नहीं है एकदम से, और वो होगा भी नहीं, बट अगर आप बेसिक एक स्ट्रक्चर जानते हैं कि हाँ जी सा से रे पर थोड़ा स्लाइड करके गए और वो अगर सुरीला हुआ, और आप मींड के कॉन्सेप्ट को समझना तो उतना ज़्यादा मुश्किल नहीं है। उसको सुर में गाना बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है किसी भी चीज़ को, क्योंकि हम थ्योरेटिकली चीज़ों को समझ तो जाते हैं, बट हमारे गाने बजाने में ये क्योंकि करत की विद्या है, प्रैक्टिकल आर्ट है, तो ये जब हम इसको प्रैक्टिकली करते हैं वो तब भी अच्छा हो तो फिर उसका उस बात का कुछ मज़ा ही अलग है। तो यहाँ पर अगर आप सा से रे पर जा रहे हैं अगर आपने सुरीली मींड गा दी तो बहुत अच्छी बात है। और ये आप सोचिए कि ये बहुत बड़ी अचीवमेंट है raag के अंदर, क्योंकि जब हम किसी भी raag को गाने की कोशिश करते हैं तो हम वहाँ पर बिल्कुल पलटे की तरह सीधा सीधा नोट हमको नहीं लगाना होता है। वहाँ पर हम अलंकारों का इस्तेमाल करते हैं, उसका मेकअप होता है, उसको सजाया जाता है, उसका डेकोरेशन किया जाता है, डेकोरेट किया जाता है उसको, या जो भी आप ये कह सकते हैं कि पेंसिल से बना हुआ स्केच, अगर वो सिर्फ स्केच है तो उसके अंदर रंग भरे जाते हैं। बहुत ही खूबसूरत चीज़ होती है। तो उसके अंदर रंग भरने के लिए एक रंग मींड का भी है, उसी तरीके से एक रंग खटके का भी होता है, एक रंग मुर्की का भी है, एक रंग वहाँ पर गमक का है, एक रंग न्यास का है, एक रंग आंदोलन का है। इसी तरीके से अनेकों रंगों को मिक्स कर कर उसका एक जो ढांचा बना हुआ है उसको रंगा जाता है। तो यहाँ पर हर एक चीज़ का एक लेवल होता है। कोई स्टार्टिंग में जब ये सारी की सारी चीज़ें सीख रहे होते हैं तो एकदम से परफेक्शन में नहीं आता, यानी कि बहुत फास्ट नहीं हो पाता। जैसे बहुत सारे बच्चे भी होते हैं तो एकदम से फास्ट सरगम कभी कभी, वैसे तो बहुत सारे बच्चे ऐसे भी हैं जिनके पास बस वही then वाली बात है जो बहुत ही ज़बरदस्त और ख़तरनाक गा देते हैं, बड़ों के लिए भी गाना मुश्किल होता है, ऐसे भी बहुत सारे बच्चे हैं। बट अधिकतर ऐसा होता है कि बच्चों की ज़बान जो है थोड़ी तोतली भी होती है और वो ज़्यादा एकदम बहुत ज़्यादा फास्ट फास्ट नहीं बोल पाते, तो वो थोड़ा उनकी जो गाने की लय होती है वो थोड़ी कम होती है, ऐसा देखा गया है, आपने भी देखा होगा जाहिर है। तो वहाँ पर उनके लिए कभी कभी तराना गाना भी थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है अगर थोड़ा सा ज़्यादा लय में गाना होता है। या इसके अलावा बहुत ज़्यादा आकार का जो दाना है वो भी हर बच्चे का हर बच्चा उतना ज़्यादा अच्छा नहीं गा पाता क्योंकि उसको वो डेवलप करना पड़ता है। कुछ मैं वही कह रहा हूँ कि कुछ एक्सेप्शन वाले केसेस जो है वो उनको अलग रखते हैं, जो जिनकी तादाद थोड़ी ज़्यादा है अभी उनके बारे में बात करेंगे, तो उनको धीरे धीरे डेवलप करना पड़ता है। बट वो बच्चा अगर सुरीला गाना सीख गया तो वहाँ पर उसके लिए उसको आगे जाकर डेवलप करना बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं होता, क्योंकि देखिए वेरिएशंस तो आपको समझ में आ जाएंगे कैसे करना है क्या करना है, गला घूमने भी लग जाएगा, बट अगर वो सुरीला नहीं हुआ तो किसी काम का नहीं है। तो यहाँ पर बस अब बेसिक रिक्वायरमेंट देखिए कि अगर आप सुरीला गाते हैं, सीधा सीधा सुर जो है वो आप जगह पर लगाते हैं, और अगर हल्का फुल्का ऊपर नीचे होता है तो आप उसको पहचान जाते हैं कि आपसे गलती हो गई है और आप उसको सुधार पाते हैं। ये बेसिक रिक्वायरमेंट हुई सबसे पहली। इसके अलावा अगर आप हल्का फुल्का मींड के बारे में जानते हैं और उसको लगाना भी जानते हैं, आपको पता लगता है सुनकर और गाकर भी आप दिखा सकते हैं कि हाँ जी ये मींड है। खटका, मुर्की, गमक, आंदोलन, न्यास, ये सब कुछ अगर आप जानते हैं, उसके बाद कॉन्सेप्ट क्या आता है कि आप raag के कॉन्सेप्ट को आपको एक बार समझना होगा कि कौन से सुर पर मींड लेने से बहुत अच्छा होगा, कौन से सुर पर मींड नहीं अच्छी लगेगी, कौन से सुर पर खटका आना चाहिए, कौन से सुर पर मुर्की आनी चाहिए, कहाँ पर कौन सी हरकत लगनी चाहिए। इसकी समझदारी को डेवलप करना होता है, इसको समझना होता है। हर एक raag अपना रंग लेकर आता है, एक उसकी खुद की दुनिया होती है, तो उस दुनिया में प्रवेश कर कर हमको उस दुनिया के बारे में पहले जानना होता है ताकि हम उस raag की दुनिया में अच्छे से सर्वाइव कर पाएँ। तो यहाँ पर ये कुछ बातें हैं, हालांकि बहुत ज़्यादा मैं डीप नहीं जाऊँगा, अभी मैं जाने के लिए बहुत जा सकता हूँ, बट अभी इसको थोड़ा ऊपर ऊपर ही रखते हैं। तो इस तरीके से अब इतनी रिक्वायरमेंट पूरी करने के लिए किसी को भी बहुत वक्त कभी कभी लगता है, तो कई लोगों को बहुत ज़्यादा वक्त नहीं लगता। यहाँ पर अभी तो बात हो रही है सुर की, यहाँ पर एक सेक्शन आता है ताल का। ताल के अंदर भी आपको बहुत मेहनत करने की ज़रूरत होती है, क्योंकि ये इनका जो रिश्ता है ना, सुर और ताल का जो रिश्ता है, ये आत्मा और शरीर जैसा ही है, या आत्मा या परमात्मा, मतलब एक ही बात है वैसे तो। इतना स्ट्रॉन्ग और इतना क्लोज कनेक्शन है कि दोनों एक दूसरे के बिना अधूरे हैं। तो अगर आप raag अच्छा गा भी पा रहे हैं और उसके बाद अगर आप उसकी जो बंदिश है, जो उसकी कॉम्पोजिशन है, अगर आप उसको ताल में नहीं गा पा रहे तो भी वहाँ पर बात थोड़ी सी ख़राब हो जाती है। तो अब आपको ऐसा नहीं कि तबला सीखना पड़ेगा, बट तबले के बारे में आपको बहुत अच्छी नॉलेज होनी ज़रूर, बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। आपको उनके ठेकों के बारे में मालूम होना चाहिए, आपको ताली देनी आनी चाहिए ताल के साथ, आपको ताली खाली के बारे में मालूम होना चाहिए, आपको उसका एक्चुअल साउंड के बारे में मालूम होना चाहिए। इलेक्ट्रॉनिक तबला तो एक थोड़ी अलग बात है, बट जो एकॉस्टिक जो साउंड बजता है, जो एकॉस्टिक जो तबला बजता है, उसका एग्जैक्टली साउंड क्या है, क्या क्या बोल है, ताकि आप जब आप लाइव तबले के साथ गाएं तो आपको कुछ ज़्यादा कन्फ्यूजन ना हो, कुछ आप ज़्यादा फंसा हुआ महसूस ना करें कि ये कुछ बहुत ज़्यादा अलग हो रहा है। तो इसलिए आपको दोनों में ही मेहनत करने की ज़रूरत है और इसमें वक्त तो लगता है। अब एक कहने के लिए छोटी बात है कि ये आप इस तरीके से आप कर लेंगे तो वो जल्दी हो जाएगा, बट इसको करने में थोड़ा बहुत तो वक्त लगता ही लगता है। यहाँ पर पेशेंस आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। raag गाने में कोई जल्दबाजी ना करें, बहुत ऐसा भी ना करें कि मुश्किल से 1-2 दिन हुए सीखते हुए और आपने raag गाना शुरू कर दिया। बट यहाँ पर एक चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ, ऐसा भी हो सकता है कि आप स्टार्टिंग में भी raag से शुरुआत कर पाए। वो टोटली डिपेंड करता है कि आपको समझ में कितना आ रहा है और आपको जो सिखाने वाले हैं वो कितना इंटरेस्टिंग वे में सिखा रहे हैं। और क्योंकि यहाँ पर देखिए, एक होता है रियाज करना, सिर्फ और सिर्फ रियाज करना, और एक होता है टेक्निक के साथ रियाज करना, सही तरीके से रियाज करना, जगहों को समझ कर रियाज करना। अगर आप उसको समझ कर आप अच्छे से गा सकते हैं और आपको जो सिखाने वाले हैं वो अच्छे से आपको समझा सकते हैं, तो ये स्टार्टिंग में भी पॉसिबल है। तो टोटली डिपेंड करता है आपके ऊपर भी और आपके गुरु के ऊपर भी, और भगवान तो है ही, वो हर जगह है। हाँ, यहाँ पर एक चीज़ मैं ज़रूर कहना चाहूँगा कि बंदिश गाने का भी मैंने जैसा कि कहा कि हर एक लेवल होता है। अब एक वीडियो में मैंने ऐसा भी कहा है कि raag को डब्बे के तरीके से नहीं गाना चाहिए, क्योंकि raag का कॉन्सेप्ट बहुत बड़ा है। अब एक डब्बे के तरीके से गाना क्या होता है, देखिए, जैसे एक छोटा बच्चा गाता है, नॉर्मली एक पोएम होती है,
जाऊं तोरे चरण कमल परवारी।
एक हुआ कि सीधा सीधा स्ट्रक्चर गा दिया।
जाऊं तोरे चरण कमल परवारी।
अब देखिए, इसमें raag वाली बात तो है नहीं, ये बच्चे की पोएम में राइम से कम तो नहीं लग रहा है, एग्जैक्टली वैसे ही लग रहा है, उससे ज़्यादा तो ज़्यादा भी नहीं है। तो इसको अगर थोड़ा सा ही सजाना होगा तो एटलीस्ट इतनी गुंजाइश तो हो कि यहाँ पर कुछ तो वेरिएशन दिया जा सकता है, बजाय
जाऊं जाऊं तोरे चरण कमल परवारी।
ये रोबोटिक थोड़ा लग रहा है कि किसी ने मुझे प्ले कर दिया और मैं प्ले हो गया हूँ, क्योंकि फिक्स रिकॉर्डिंग है मेरे अंदर। तो यहाँ पर <laughs> थोड़ा फनी भी है, जाहिर है। अगर हल्का सा सजा लिया जाए,
जाऊं तोरे चरण चरण कमल परवारी, जाऊं तोरे चरण कमल परवारी।
अभी मैं बहुत ज़्यादा तो नहीं कर रहा हूँ ना उसको, बहुत ज़्यादा इसमें वेरिएशन नहीं है।
जाऊं तोरे चरण कमल परवारी, जाऊं तोरे चरण कमल परवारी।
अब देखिए, इससे ज़्यादा तो मैं अभी नहीं कर रहा हूँ और ये बहुत ज़्यादा भी नहीं है, बट ये थोड़ा थोड़ा है। और यहाँ अगर आप इतना भी गा लेते हैं तो आप raag शुरू आप कर सकते हैं। तो ये थोड़ा सा समझने वाला कॉन्सेप्ट है और बहुत ज़्यादा बड़ा और बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं है। ये अपना अपना अब आगे जैसे जैसे एक्सपीरियंस होगा, आप और जितना ज़्यादा सीखेंगे, आप और ज़्यादा टेक्निक्स पर काम करेंगे, जितना ज़्यादा आकार पलटा, अलग अलग पलटा, अलंकार, मींड खटका, मुर्की गमक, आंदोलन न्यास, इनका जितना ज़्यादा रियाज करते रहेंगे, आपके raag गाने की चीज़ जो है वो उसमें जो आपका गला है वो आपका उतना ही ज़्यादा साथ देने लग जाएगा। आप जो सोचेंगे वो एग्जैक्टली आप गा पाएंगे। तो बहुत सारी चीज़ें ऐसी ही हैं। I guess कि काफ़ी हद तक एक raag को गाने के लिए क्या क्या बेसिक रिक्वायरमेंट है, क्या चीज़ होनी चाहिए, शायद आपके जहन में अभी काफ़ी हद तक क्लियर हुई होगी I guess. So I hope ये वीडियो भी आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रही होगी। सो इस वीडियो को भी आप ज़रूर लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और हाँ, सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलेगा इस चैनल को। Thank you so much, all the very best, नमस्कार।